किसी के बारे में बोलने से पहले एक बार सोचना चाहिए था। हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika UP rbl। तो फ्रेंड, आज मैं बात करती हूँ एक, जैसे कि आप देख रहे हो वाईटी पे क्या चल रहा है इस समय, सिर्फ और सिर्फ मालती जी के केस को लेके दिन का दिन कहीं कुछ कहीं कुछ राज दिन का दिन ओपन होते रहे। कहीं आज ये मामला आ रहा तो कल वो मामला आ रहा, तो कभी इनकी बात आ रही कभी उनकी बात आ रही। मगर दोस्तों आज मैं एक एक मेरी बहन है जो कि बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ही ज़्यादा परेशान। तो मैं उनके बारे में एक बात करना चाहती हूँ। एक बहन है जिनका अंजलि गोरखपुरी करके, शायद नहीं अंजलि नहीं है, शायद निशा है, ऐसे कुछ है उनका नाम। वो उनका वीडियो आया जब शॉर्ट वीडियो, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो और अंजलि दी से वो विनती कर रहे हैं कि प्लीज़ दी, क्योंकि ये जो मेरी बहन है निशा गोरखपुरी करके, ये जो उनको गाली दे के बात कर रही थी, जो भी एक दो भैया, एक भैया है और उनको देखो, ठीक है बहन आपने गाली दिया किसी को, पहली बात अगर आपको बात रखनी है वाईटी पे सब लोग एक बात रखते हैं, मगर हम किसी को गाली नहीं देना चाहिए, किसी के दिल को नहीं दुखाना चाहिए। जब किसी का दिल दुखता ना एक बार, तो कहते नहीं है कि अंदर से लोग बार झल्ला जाते हैं, एकदम वो हो जाते हैं। आपने बहुत गंदा संदा बोला था, बहुत ज़्यादा वो मतलब थंबनेल में भी लगाती थी, प्लस गाली संबोधित करके, भैया मैं तो कभी ना सुन सकती हूँ और ना बोल सकती हूँ किसी को, ऐसे वो गाली दे के बात करती थी। और जो एक भैया हैं उनको भी संबोधित करती थी, अंजलि नाम की है, उनको भी गाली देती थी। और तो मेरा मानना यह है कि ये लोगों ने उन्होंने उनको स्ट्राइक दिए, तीन तीन स्ट्राइक दे दिए। आ, बात यह है कि इन्होंने गलत किया और किसी को गाली नहीं देना चाहिए। मगर एक बार दीदी जो अंजलि जी हो, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी, किसी की मेहनत को पानी मत फेरो। आपने उनको झिल्ला दिया। अब उनका कल का वीडियो मैंने देखा था कि वो बोल रही थी कि दो दिन बाद हमारा चैनल चला जाएगा, तो उनके चैनल को अगर आप चाहोगे तो बचा लोगे, तो प्लीज़ उनके चैनल में तीन स्ट्राइक है तो एक स्ट्राइक तो हटा लो आप और दो स्ट्राइक पड़ी रहने दो। अब उनके लिए सबक हो गया, अब आइंदा से वो कभी नहीं, वो बोलती है मैं चाहे जितनी गाली दे दो, हम गरीब है, ये है। अब ये है वो धोखे में थी, कुछ भी था, किसी के सपोर्ट में वीडियो बनाई थी उल्टा सीधा बोल के, अब उनके लिए सबक हो गया, अब वो नहीं करेंगी ऐसा। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग का क्या राय है, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक तो किसी को गाली नहीं देना चाहिए, मेरा मानना यही, किसी को नहीं देना चाहिए। और गाली दिए हो और फिर उसके बाद आप नाम ले के इतनी गंदी गंदी गाली दे रही थी, अब सामने वाला तो परेशान था, उनको अपनी गलती का एहसास हो गया है, तो जिसके वजह से प्लीज़ आप स्ट्राइक वापस ले लीजिए।
किसी की मेहनत का पानी मत फेरिए। बहुत रो रही थी उनकी वीडियो देख के रोना आ रहा था। और वो गलत की है, वो खुद मानती हैं कि मैंने गलत किया है और मुझे सज़ा दे दिए हो, मगर इस तरह मत दो। अपनी बड़ी बहन समझ के छोटी बहन ऐसे रिक्वेस्ट कर रही तो एक बार आप लोगों को सुनना चाहिए। तो दोस्तों आज की बात करते हैं, गोरखपुरी भौजी के सपोर्ट में वो वीडियो बनाती थी और ये है कि दीदी के गोरखपुरी भौजी के सपोर्ट में वीडियो बनाती थी, बट ये बहुत ज़्यादा बोल जाती थी, गाली देती थी, गंदे गंदे वर्ड यूज करती थी जो कि ना सुन सकते हैं ना बोल सकते। एक औरत होके एक औरत के लिए इतना गंदा बोल सकती थी, जिनकी सजा दी है अंजलि जी ने, इनको दे दी है। अब अंजलि जी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट वापस कर लो, बेचारी रो रही है। ये बात सही है, जब आपको गाली दे रही थी तो आप यही बोलोगी तब नहीं दिख रहा था, तब भी हम लोगों को बुरा लग रहा था उनके कि हम कमेंट कर रहे थे हम लोग कि प्लीज़ आपको लड़ना है, सपोर्ट करना है तो सपोर्ट को ऐसे गाली मत दो, मगर आप गाली दे रही थी। आ, मगर अब उनको सज़ा मिल गई है। अब मैं तो यही चाहूँगी कि आप उनकी स्ट्राइक जो तीन तीन है तो एक स्ट्राइक तो वापस ही ले लो। और दोस्तों बात करते हैं गोरखपुरी भौजी के बारे में। तो जैसे आपको मालूम है गोरखपुरी भौजी के ऊपर जो भी केस था, जो भी चल रहा। अच्छा, कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि जो चंदा भाभी हैं, चंदा भाभी वहाँ थी जब किन्नरों ने ऐसे ऐसे किया था। तो मेरे के में एक कमेंट आया है कि वो वहाँ पे चंदा भाभी नहीं थी और गोरखपुरी भौजी भी ही लेके गई। तो ठीक है, हो सकता है न रही हो, चंदा जी नहीं रही होंगी, क्योंकि मैंने भी दूसरे की वीडियो के थ्रू देखा था। मैं मैं तो गई थी नहीं, वहाँ नहीं थी, मुझे भी दूसरों की वीडियो से पता चला था कि चंदा दी वहाँ थी। तो जैसे राधा राय करके है एक लोग, तो उनकी वीडियो में था कि चंदा जी आपको सब पता है, आप तो थी वहाँ, तो इसीलिए मैंने वीडियो में बताया। और रही बात की गोल गोल घुमाने, देखो ना तो मैं किसी को गाली देना चाहती हूँ, मैं सपोर्ट करती हूँ चंदा जी का भी, मैं चंदा जी की वीडियो देखती हूँ, गोरखपुरी भौजी की भी। और रही बात मालती की, मैं मालती की भी देखती थी। अब भी जो वीडियो आती रहती, जो उसकी मतलब रनिंग में चलती रहती, वो सारी वीडियो हम लोग वॉच करते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है, मैं तो यही कहती हूँ ये मामला जो आप लोगों का झगड़ा है आपस में किसी बात को लेके, कहा कहानी सुनी जो भी हो रही उसको सुलझा लीजिए। इससे बच्चे भी प्रभाव पड़ते हैं। अगर आप कोई गंदा गंदा गाली दे रहा है तो बच्चे वीडियो देख रहे हैं, बच्चों के ऊपर क्या फ़र्क पड़ेगा। ये भी है, वाईटी एक मनोरंजन का साधन है, हम भी वीडियो बनाते हैं एक मनोरंजन के लिए, आप भी वीडियो बनाती हो एक मनोरंजन के लिए। और रही बात विष्णु राज की, तो देखो विष्णु राज दोषी है कि नहीं, ये तो देखो चंदा भाभी ने भी बताया है और गोरखपुरी भौजी जी के मतलब अभी उनके विष्णु राज के ऊपर कोई उसको दोषी नहीं कह सकता, क्योंकि अभी जो कानून है, कानून ने अभी ये मतलब साबित नहीं हो पाया कि विष्णु राज ने ही मारा है। अभी साबित नहीं हो पाया है। जब हमारा प्रशासन अभी साबित नहीं कर पाया है तो हम आप कहाँ से कहने वाले हैं किसी को कि ये निर्दोष है, ये कातिल है, ये ऐसा किया, वो ऐसा। हम आप नहीं कह सकते किसी को, क्योंकि इसके लिए हमारे ऊपर वाले हैं। यानी कि हमारा संविधान, हमारा कानून है, वो खुद देखेगा, वो तय करेगा कि सामने वाला मुलजिम है कि नहीं, उसको सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। हम और आप कौन होते हैं? क्योंकि प्रशासन के ऊपर हम लोगों का प्रशासन के ऊपर इतना तो ट्रस्ट कर ही सकते हैं हम लोग। और रही बात विष्णु जी की, विष्णु जी जेल में है। मैंने एक वीडियो देखा जिसमें बेशक विष्णु जी जेल में है और विष्णु जी जब थे मालती जी के साथ जब वीडियो बनाते थे, विष्णु जी के पास इतना पैसा था, अगर चाहते तो अपनी माँ को बैठा के खिलाते, मगर विष्णु ने अपनी माँ को बैठा के नहीं, उन, वो अपनी माँ से अलग रहते थे, मालती जी के साथ में थे। मालती के अब लोगों का तो कहना यही है कि मालती की सास से नहीं पड़ती थी, जिसकी वजह से सास से वो अलग थी, वो सास को खाना नहीं बना के खिलाती थी। एक वीडियो आई थी। तो जो विष्णु जी की माँ है, अगर विष्णु चाहते तो अपनी माँ को जो मेहनत मजदूरी रोज का मतलब कमाना और रोज का खाना है, वो ना होता। मगर मालती और विष्णु तो मतलब अपना पैसा कमाते थे और अपना उड़ाते थे। उसकी माँ जो है वो मेहनत करती थी, तब शाम को खाना खाती थी। मगर आज एक माँ अपने बेटे के लिए रो रही, बेटा उसका जेल में है, वो रो रही है। कहते हैं ना, माँ की ममता सबसे बड़ी होती। माँ दुनिया का ऐसा सच है जो कहते हैं ना, माँ तो माँ ही होती है। माँ दुनिया का इतना बड़ा सच है। बेटा उसके ऊपर कितना भी जुल्म कर दे, मगर एक माँ माँ अगर बेटा उसको मार दे कंटा, तब भी वो कहेगा माँ तो तुरंत माँ दौड़ी जाएगी। वही हाल मैंने देखा विष्णु राज की मौसी और विष्णु राज की माँ का और उसकी बहन का भी वीडियो आया सामने। और दोस्तों, मालती के केस को हम लोग चाहते हैं कि जो गुनहगार है उसको सज़ा मिलनी चाहिए, चाहे वो अर्जुन वर्मा हो और चाहे राधिका जी हो और चाहे राहुल हो और चाहे विष्णु जी हो, मतलब इनमें से चारों लोगों में से कोई भी हो तो सज़ा मिलनी चाहिए। जब कहा जाता है कि देखो, गोरखपुरी भौजी जी का भी यही कहना है कि जब सज़ा जो है, सज़ा मतलब क्यों विष्णु ही जेल में क्यों है? क्योंकि वहाँ पे वो बता रहे हैं कि जब एफआईआर हुई थी तो जब मालती जी के साथ ये हुआ था, मालती जी को मतलब जिस दिन मालती जी इस दुनिया को छोड़ के चली गई हम सबको, उसी दिन जब मालती के पिता ने जब एफआईआर किया था तो उसमें अर्जुन वर्मा थे और राधिका थी, राहुल थे, विष्णु राज। तो विष्णु राज को ही जेल में क्यों बंद किए? सारे लोगों को नहीं, क्यों नहीं बंद किए? यही उनके घर वालों का कहना है। और मालती के पिता ने सबसे हाथ जोड़ के विनती भी की कि हम अनपढ़ हैं, मुझे पता नहीं है, जो मुझे कोई कह देता तो मैं सबकी बात मान लेता हूँ। इसीलिए मुझे ये नहीं पता था कि उस दिन क्या हुआ था, जो किन्नरों की बात आई कि किन्नर को गोरखपुरी भौजी और ये लोग लेके गए। उन्होंने खुद अपनी वीडियो में बताया है कि जो किन्नरों को है, वो किन्नर को हम लेके गए थे साथ में, क्योंकि हमने सोचा था किन्नर लोगों से सपोर्ट मिलेगा, इसकी वजह से वो लेके गए थे। ऐसा उनकी वीडियो से पता चला है। एक इंटरव्यू हुआ जिसमें उन्होंने बताया है कि ऐसी सी बात है, इसमें गोरखपुरी भौजी का कोई हाथ नहीं, जैसे बहुत लोग बताते हैं कि वो है, तो वो उनका कहना है कि वो उनका कोई हाथ नहीं, वो तो इत्तेफाक से पहुंच गई थी और वो भी बाद में पहुंची है। क्योंकि कह रहे हैं गोरखपुरी भौजी जी के भी वीडियो आए तो उसमें देखा गया कि गोरखपुरी भौजी जी बता रही कि जब वहाँ पे मतलब गर्मी गर्मा हो चुकी थी, कपड़े वगैरह जब निकाल दिए थे तभी मैं पहुंची थी और मैं तो खुद अपने दुपट्टा दे रही थी उनको कि आप लोग ऐसा मत करो, मैं हाथ जोड़ के माफ़ी मांग रही हूँ। जब वो ऐसा कह रही और उन लोगों का कहना है जो थाने में सीसी कैमरा लगे थे, सीसी कैमरा ही हमारा बेगुनाही का सबूत है, तो एक बार सीसी कैमरा की जो फुटेज है वो सामने क्यों नहीं आती? प्रशासन कह रही हमारे साथ खिलवाड़ किया है, ऐसा गोरखपुरी भौजी का कहना है। तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या ये सही था, जैसे किन्नर समुदाय के लोग गए और जैसे थाने में जाके <coughs> वहाँ पे मालती के लिए इंसाफ मांग रहे थे। मालती के लिए इंसाफ हम भी मांग रहे हैं, मालती के लिए इंसाफ आप भी मांग रहे हो। हम सारे लोग चाहते कि फिर कोई महिला मालती जैसी ना बने, तो मालती के लिए इंसाफ सब लोग मांग रहे हैं, मगर ये कहाँ का सही है कि किन्नर समुदाय के लोग जाते हैं वहाँ जाके अपना मतलब थाने में जाके कपड़े निकाल के और प्रशासन के साथ उल्टा सीधा जो भी किए हैं, तो ये सब तो नहीं था। अगर आप लोग चाहते तो जैसे पुलिस से मतलब प्रशासन तो भाई देखो, जब तक तो कोई वहाँ पे चलता है सबूत, जब तक तो कोई सबूत नहीं मिलेगा हम किसी को गुनाहगार नहीं साबित कर सकते हैं। वैसे ही था, आप लोग चाहते तो कोर्ट के जरिए लड़ते, वकील के माध्यम से लड़ते और आ, मालती को न्याय दिलाते। मैं भी चाहती हूँ मालती को न्याय मिले, क्योंकि मालती का एक नन्हा सा प्यारा सा बच्चा देखो जिसके लिए आंसू आते हैं, उस बच्चे की क्या गलती थी। एक छोटा सा बच्चा जो अपनी माँ से दूर हो गया, अपनी माँ को देखता है तो अम्मा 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 चिल्लाता है, देख के ऐसे आंसू आते हैं। उस उसे क्या पता कि मेरी माँ कहाँ चली गई। सब लोग उससे पूछते माँ कहाँ गई, तो बोलता ऊपर। माँ कहाँ गई, ऊपर, यानी माँ ऊपर चली गई है, ऐसा सब लोग उसको बताते हैं। और इस नन्हे से बच्चे को एक वीडियो को माध्यम बनाया गया। कोई जाता एक चॉकलेट देता, वीडियो बनाता, उसका लेके आ जाता। कोई जाता कुछ खिलाता, वीडियो बनाता, क्योंकि वो वायरल चल रहा है। तो लगता नहीं है कि बच्चे का भविष्य अच्छा जाएगा। फिलहाल दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसमें कौन सही कौन गलत है। आप लोग चाहते हैं कि नहीं मालती जी को इंसाफ मिले, जो निर्दोष हैं उनको छोड़ा जाए और जो दोषी हैं उनको सजा मिले। अगर विष्णु राज ने ऐसा किया है तो विष्णु राज को कड़ी सी कड़ी सजा होनी चाहिए। अगर विष्णु राज निर्दोष हैं तो उनको छोड़ना चाहिए।